और आइए सबसे पहले बात करते हैं आखिर कांग्रेस की कड़वाहट जो है वो कैसे नजर आ रही है, कैसे झलक रही है। दरअसल जम्मू कश्मीर में कल आखिरी दौर की वोटिंग से पहले जबरदस्त घमासान मचा है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के PM Modi के लिए अपमानजनक टिप्पणी पर गृह मंत्री अमित शाह ने पलटवार किया है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर उन्होंने कहा कि कल कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने अपने भाषण में अपमानजनक शब्दों का प्रयोग कर खुद को और अपने नेताओं को मात दे दी है। अपनी कटुता का प्रदर्शन करते हुए उन्होंने बेवजह PM Modi को अपने व्यक्तिगत स्वास्थ्य मामलों में ये कहकर घसीटा कि वह PM Modi को सत्ता से हटाकर ही दम लेंगे। इससे पता चलता है कि इन कांग्रेसियों के मन में PM Modi के लिए कितनी नफरत और डर है कि वे लगातार उन्हीं के बारे में सोच रहे हैं। जहां तक श्री खड़गे जी के स्वास्थ्य का सवाल है, मोदी जी प्रार्थना करते हैं, मैं प्रार्थना करता हूं और हम सभी प्रार्थना करते हैं कि वह लंबा स्वस्थ जीवन जिएं, वह कई वर्षों तक जीवित रहें और दो हज़ार सैंतालीस तक एक विकसित भारत का निर्माण देखने के लिए जीवित रहें। आपको बता दें, दरअसल जम्मू में भाषण के दौरान PM Modi के खिलाफ कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने क्या कहा था, आइए वो आपको सुनाते हैं।
स्टेटहुड का तो मैं बोला हूं, स्टेटहुड जरूर देंगे और उसके लिए हम जरूर लड़ेंगे, चाहे कुछ भी हो, मैं ऐसा ही छोड़ने वाला नहीं। अब मेरे को तो 83 इयर्स चल रहे, इतना जल्दी मरने वाला नहीं हूं। जब तक मोदी को नहीं हटाएंगे तब तक मैं जिंदा ही रहूंगा, आपकी बात सुनूंगा, आपके लिए लड़ूंगा।
और इस खबर पर और जानकारी के लिए हमारे संवाददाता शैलेंद्र मिश्रा फिलहाल हमारे साथ जुड़ चुके हैं। शैलेंद्र, अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं कांग्रेस की कटुता की बात की जाए, कड़वाहट की बात की जाए, वो लगातार बाहर आती है और ख़ासतौर से प्रधानमंत्री मोदी जो हैं वो तो उनके स्वास्थ्य के प्रति हमें देखा कितने गंभीर नजर आए। उसके बाद अमित शाह ने भी ट्वीट करके यही कहा कि मैं भी प्रार्थना करता हूँ कि वो जल्द ही अगर बीमार हैं तो स्वस्थ हो जाएँ और हम सभी प्रार्थना करते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं मल्लिकार्जुन खड़गे जो हैं उनका सिर्फ एक जो दृष्टिकोण है वो यही है कि कैसे जो उनका कहना था, उन्होंने अपने भाषण में अपने दर्शकों को भी हमने सुनवाया कि मैं भले ही अब तिरासी साल का हो गया हूं लेकिन मोदी को सत्ता से हटा के ही दम लूंगा।
देखिए मुकुल, शायद ही कोई ऐसा चुनाव हो 2014 के बाद जब कांग्रेस पार्टी के नेताओं द्वारा और शीर्ष नेताओं द्वारा प्रधानमंत्री Narendra Modi को लेकर कुछ ऐसा ना कहा गया हो जिसमें कांग्रेस पार्टी की सोच और मानसिकता झलकती है कि वो कितने कितनी नफरत करते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से, जो दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता हैं।
जी।
और अब मल्लिकार्जुन खड़गे ने जब अपनी जनसभा में जम्मू कश्मीर में कहा तो ये भी उसी सिलसिला सिलसिले में एक कड़ी है, क्योंकि याद है कि अभी कुछ दिन पहले ही मल्लिकार्जुन खड़गे ने एक पत्र लिखा था और राहुल गांधी को लेकर जो कुछ बीजेपी के नेता कह रहे थे उस पर आपत्ति जताई थी और बहुत एक लंबा चौड़ा निबंध लिखा था।
हम्म।
तब बीजेपी की तरफ से जेपी नड्डा जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उन्होंने पलटवार करते हुए एक पूरी श्रृंखला सामने रखी कि कैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ अपशब्दों का इस्तेमाल, खराब शब्दों का इस्तेमाल कांग्रेस पार्टी के नेता करते रहते हैं और शीर्ष नेता करते रहते हैं, और तब उनको शुचिता का ख्याल नहीं आता।
जी।
और अब देखिए, ये हम विधानसभा चुनाव चल ही रहा था और इस तरह से ये बातें कहना ये दिखाता है कि कांग्रेस पार्टी और उनके जो शीर्ष नेतृत्व है, मल्लिकार्जुन खड़गे हो, राहुल गांधी हो, सोनिया गांधी हो, वो क्या सोच रखते हैं। और यही बात आज गृह मंत्री अमित शाह ने पोस्ट के जरिए कही है social media पर कि ये दर्शाता है कांग्रेस पार्टी के नेताओं की सोच को। तो निश्चित तौर पर जब भी विधानसभा चुनाव या कोई बड़ा चुनाव आता है तब हम देखते हैं कि कांग्रेस के नेताओं के बोल बिगड़ जाते हैं और वो अपनी मानसिकता को सामने रखते हैं जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रति उनकी सोच है, तो उस पर बीजेपी पलटवार भी कर रही है।
जी। हम्म। जी।
और शीर्ष स्तर पर हमने देखा है कि गृह मंत्री अमित शाह ने ये social media पोस्ट लिखा है और एक तरह से जवाब भी दिया।
बिल्कुल। जी शैलेंद्र, लेकिन क्या इस तरह की जो बयानबाजी है वो सिर्फ अपने जो वोटर्स हैं उनको ध्यान में रखते हुए, क्योंकि चुनाव के समय में तो हम देखते हैं कैसे जो बोल हैं बिगड़ते हुए नजर आते हैं, लेकिन एक शुभचिंतक आपका देश का प्रधानमंत्री हैं, वो आपसे आपके स्वास्थ्य की बेहतर स्वास्थ्य की कामना करते हैं और यहाँ जो दृष्टिकोण है, जो मानसिकता है वो कुछ और ही है। लेकिन क्या जो यहाँ पर खड़गे ने कहा उससे कोई और कांग्रेस के जो आला अधिकारी हैं, आला नेता हैं, वो इस बयान का कहीं इससे सहमति जताते हुए कुछ नजर आए हैं क्या वो भी?
देखिए, किसी भी राजनीतिक दल का ये अधिकार है कि वो अपने मतदाताओं को आकर्षित करने के लिए कुछ बातें कहे, लेकिन एक लक्ष्मण रेखा होती है। आप किसी दूसरे दल के नेता पर कोई आरोप तो लगा सकते हैं, उनको कटघरे में तो खड़ा कर सकते हैं, लेकिन भाषा शैली क्या हो, शब्द क्या हो, इसका ध्यान रखा जाना बहुत जरूरी है।
जी। जी।
और अक्सर देखा गया है कि कांग्रेस पार्टी के नेताओं की तरफ से खास तौर पर जब कोई विधानसभा चुनाव होता है, जब कोई बड़ा चुनाव होता है, तब इसका ध्यान नहीं रखा जाता और ज्यादा गंभीर मामला तब हो जाता है जब शीर्ष नेता कांग्रेस पार्टी के मल्लिकार्जुन खड़गे मौजूदा अध्यक्ष हैं, राहुल गांधी उनके बड़े नेता हैं, सारे फैसले वही लेते हैं, सोनिया गांधी या फिर प्रियंका गांधी, इससे पहले आप जानते हैं कि मणिशंकर अय्यर या फिर कांग्रेस के एक नेता उत्तर प्रदेश के जो आजकल सांसद हैं, तो एक श्रृंखला है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ टिप्पणियां करते रहे, आपत्तिजनक टिप्पणियां करते रहे।
हम्म। जी।
तो कांग्रेस पार्टी की सोच क्या है ये दर्शाता है, जो गाहे बगाहे चुनाव के समय ज्यादा उभर कर सामने आती है।
हम्म। बिल्कुल, यानी एक सोची समझी रणनीति के तहत इस तरह की जो बयानबाजी है वो सामने आती है।
और यही बात बीजेपी कह रही है।
और इसी को लेकर आपको बता दें, जो कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे द्वारा प्रधानमंत्री को लेकर जो दिए गए बयान पर आपको बता दें केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने भी तंज कसा है। उन्होंने कहा कि मोदी जी हजारों वर्षों तक भारत के लोगों के दिलों में राज करेंगे, किसी के जीवित रहने या ना रहने से कोई फर्क नहीं पड़ता।
मुझे लगता है कि खड़गे साहब राहुल गांधी के विरोधी हैं, क्योंकि मोदी जी तो अभी सौ साल बचेंगे और तब तक राहुल गांधी बूढ़े हो जाएँगे, उनको मौका नहीं मिलेगा। खड़गे साहब आप यही चाह रहे हैं। खड़गे साहब, Narendra Modi हजारों साल तक भारत की जनता के दिलों पर वास करते रहेंगे। कोई जिंदा रहे कोई मर जाए, इससे कोई अंतर नहीं पड़ सकता है। मोदी जी वो व्यक्ति हैं जो भारत में गरीबों के मसीहा के रूप में।
शैलेंद्र, जो गिरिराज सिंह ने यहाँ पर कहा है और कहीं ना कहीं इस तरह की क्योंकि खबरें लगातार कांग्रेस में आती हैं, अंतरकलह की बात की जाए या किस तरीके से, क्योंकि जो शीर्ष नेतृत्व है या राहुल गांधी को आके ले जाने की बात है वो नजर नहीं आती। और गिरिराज सिंह का ये कहना कि उनकी इच्छा शायद यही है कि राहुल गांधी पीछे रहें, वो ही आगे चलते रहें।
देखिए, कांग्रेस पार्टी के अंदर एक डर दिखता है जब इस तरह के बयान आते हैं कि प्रधानमंत्री Narendra Modi दुनिया के इतने लोकप्रिय नेता हैं, देश में इतने लोकप्रिय हैं, तो ऐसे में उनकी अगुवाई में बीजेपी लगातार जीत हासिल करती है, तो कांग्रेस के लिए चुनौती है कि वो किसी राज्य में जीत हासिल कर पाए, या फिर आप जानते हैं कि 14, 19 और 24 आप देखें कि सत्ता से बाहर रही और 100 संख्या भी नहीं पहुँच पाई लोकसभा में, जो कांग्रेस के इतिहास में एक रिकॉर्ड है कि तीन चुनाव में वो 100 की संख्या भी नहीं पहुँच पाए।
जी। हम्म। बिल्कुल।
तो ये इस तरह से कांग्रेस पार्टी का एक डर भी दिखता है, जो बीजेपी के नेता कहते हैं कि प्रधानमंत्री Narendra Modi के प्रति क्या सोच है कांग्रेस पार्टी की, वो इन बयानों से तो जाहिर होता ही है, लेकिन कांग्रेस पार्टी के अंदर जो डर है या प्रधानमंत्री Narendra Modi की लोकप्रियता का, उनकी अगुवाई में बीजेपी को जीत मिलती है उसका, वो भी गाए बगाए इस तरह के बयानों से सामने आता है। तो हम देख रहे हैं कि जब से मल्लिकार्जुन खड़गे ने बयान दिया है तब से सवाल उठा कि क्या वो सिर्फ राहुल गांधी के खिलाफ कोई अगर बयान देता है तो उस पर एक पत्र लिख देते हैं, तब उनको राजनीतिक शुचिता ख्याल आती है और खुद उस शुचिता को भूल जाते हैं, खुद वो इस बात का ध्यान नहीं रखते।
जी।
और यही एक जवाबी जो पत्र लिखा था बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने इसका जिक्र भी किया था और आज गृह मंत्री Amit Shah ने पलटवार करते हुए कहा भी है। तो निश्चित तौर पर क्या कांग्रेस नेता इससे सबक लेंगे, कांग्रेस का शीर्ष नेतृत्व इससे सबक लेगा, ये देखने वाली बात होगी। ऐसा लगता तो नहीं है, क्योंकि जब भी कोई चुनाव आता है तो कोई ना कोई ऐसा बयान जरूर दिया जाता है प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ, उनके खिलाफ आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है।
जी। जी शैलेंद्र, और खासतौर से ये देखा जाता है कि अगर आपकी प्रतिद्वंद्विता है तब हम समझ सकते हैं। लोकसभा चुनाव में हमने देखा था किस तरीके की बयानबाजी जो है वो निकल कर आई थी, लेकिन अब जिस तरीके से विधानसभा चुनाव जो है वो हो रहे हैं, जम्मू में हमने देखा है, हरियाणा के लिए जिस तरीके से प्रचार किया जा रहा है, तो उसमें क्या माना जाए कि लाइमलाइट लाने के लिए इस तरह की जो बयानबाजी है उसका भी इस्तेमाल किया जाता है? क्या ये भी एक रणनीति का हिस्सा है कि इस बारे में अगर हम इस तरह का कुछ बोलेंगे तो शायद ज़्यादा कवरेज मिले?
मुकुल, 2014 के बाद से आप देखें तो कांग्रेस पार्टी जिन जिन राज्यों में चुनाव लड़ती नजर आई है उसने टारगेट पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को रखा है, चूंकि उसे पता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता के चलते बीजेपी को एक एज रहता है और 2014 से आप देखें तो चुनाव दर चुनाव बीजेपी का जो सफलता का प्रतिशत है राज्यों में वो बहुत शानदार है।
हम्म।
तो ये बखूबी पता है कांग्रेस पार्टी को कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को टारगेट करके वो मुख्य विपक्ष के तौर पर एक ज्यादा चर्चा पा सकती है। और कई बार ये टारगेट करते करते जानबूझकर भी, या वो कांग्रेस पार्टी के नेता ज्यादा जानते होंगे क्योंकि बीजेपी ये कह रही है कि ये घृणा दर्शाता है बीजेपी के प्रति और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रति कांग्रेस पार्टी और उनके शीर्ष नेताओं का, कि वो इस तरह के अपशब्दों का इस्तेमाल करते हैं। तो निश्चित तौर पर कांग्रेस का शीर्ष नेतृत्व मल्लिकार्जुन खड़गे और गांधी परिवार सवालों के घेरों में आते हैं जब वो इस तरह के बयान देते हैं।
जी।
और इसमें कहीं कोई शक नहीं है कि जब आप राजनीतिक शुचिता की बात करते हैं, आप उच्च मानदंड की बात करते हैं और खुद उसका आप पालन नहीं करते, आपके शीर्ष नेता पालन नहीं करते, तो क्या आप सिर्फ चर्चा में आने के लिए इस तरह के बयान देते हैं या फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रति जो आपकी सोच है वो आप दर्शा रहे होते हैं?
हम्म। जी। जी, जाहिर तौर पर सवाल यही खड़ा होता है कि ये आपकी वाकई सोच है, ये आपकी मानसिकता है, या जिस शुचिता का आप हवाला देते हैं आखिर वो अब कहाँ गायब हो जाती है। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया शैलेंद्र आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो हमारे संवाददाता शैलेंद्र मिश्र बता रहे थे किस तरीके।